नमस्कार, मैं दीप्ति लेकर आई हूँ आपके लिए बुंदेलखंड में बनने वाली मठा फुलौरी की रेसिपी। ये बहुत ही टेस्टी और यूनिक तरह की रेसिपी है। एक बार बनाकर इसे ज़रूर देखिएगा। दिवाली आ रही है, अगर आपके पास दही बड़े वगैरह बनाने का समय नहीं है तो आप इसे बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगती है और जल्दी से बन भी जाती है। तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए है छाछ। मैंने एक लीटर छाछ को बड़े से बाउल में निकाल कर रख दिया है। साथ में एक कटोरी बेसन ले लिया है और उसमें हम डाल देंगे थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में हींग। बेसन जब भी इस्तेमाल करें उसमें हींग और अजवाइन का ज़रूर इस्तेमाल करें अगर आप कोई नमकीन चीज़ बना रहे हैं। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर यहाँ पर लम्स फ्री हम डो बनाकर तैयार करेंगे। तो इसको पहले हमें अच्छे से डो की तरह करना है, फिर थोड़ा सा पानी डालकर इस तरह से गाढ़ा सा बैटर बना लेना है, जैसे कि हम केक वगैरह का बैटर बनाते हैं। और यहाँ पर हम बेकिंग पाउडर वगैरह का, सोडा का किसी का इस्तेमाल नहीं करेंगे इसको बनाने में। ये पारंपरिक तरीके से जो बनती है ना, इसको बस बहुत अच्छे से फेंटा जाता है और फेंटने से ही इसमें जो एयर बबल्स आते हैं ना, उससे जो फुलौरी बनती है वो काफ़ी जालीदार और सॉफ्ट बनती है। बेसन रेडी हो गया है तो यहाँ पर अब हम छाछ को तैयार कर लेते हैं। मैंने थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, काला नमक डाल दिया है यहाँ पर। आप यहाँ पर चाट मसाला, काला नमक, सफ़ेद नमक, भुने हुए जीरे का पाउडर, ढेर सारा हरा धनिया, जैसे भी आपको टेस्ट के अकॉर्डिंग तैयार करना है आप कर सकते हैं। मैं यहाँ पर बहुत ही सिंपल तरीके से बना रही हूँ ताकि इसे त्योहारों पर हर कोई बना सके। और मैं ये करवा चौथ के दिन बना रही हूँ। मेरे यहाँ करवा चौथ दिवाली पर या फिर मकर संक्रांति पर इसको बनाया जाता है और बहुत अच्छी लगती है। छाछ रेडी हो गई है, बेसन रेडी हो गया है, तो अब फटाफट से तड़का लगा लेते हैं। मैंने राई, हींग, जीरा लिया है। सरसों का तेल गरम करेंगे और उसमें इन तीनों चीज़ों को डालकर छाछ के अंदर हम डाल देंगे और ऊपर से ढक्कन लगा देंगे। इससे बहुत अच्छा स्मोकी सा फ्लेवर आता है इसके अंदर, जिससे ये छाछ बहुत अच्छी लगती है। अब यहाँ पर हम अच्छे से बेसन को फेंटते जाएंगे और मोटे तले की कढ़ाई में हम ले लेंगे यहाँ पर तेल। मैंने सरसों का तेल लिया है। उसके बाद जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो आंच को धीमा कर देना है और बहुत ज़्यादा तेल में हमें इनको नहीं तलना है। तेल की क्वांटिटी थोड़ी सी कम रखनी है। इससे क्या होगा, ये फूल कर डबल हो जाती हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। जब आप इसको छाछ के अंदर डालेंगे ना तो इनके अंदर छाछ बहुत अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाती है और ये फूली फूली सी ज़्यादा टेस्टी लगती हैं खाने में। तो यहाँ पर हम इनको डालकर तल लेंगे। और मैंने जिस तरह से बेसन लिया है, आप अगर छाछ ज़्यादा क्वांटिटी में है तो आप फुलौरी और भी ज़्यादा बना सकते हैं। वैसे मैं आपको एक और सीक्रेट तरीका बताऊं, जैसे कि हम कढ़ी वगैरह बनाते हैं ना, उसके लिए ये फुलौरी हम बनाते हैं। उन्हीं फुलौरियों को आप छाछ के अंदर डालकर कढ़ी और मठा फुलौरी दोनों रेसिपी बना सकते हैं। और आज करवा चौथ है तो मैंने कढ़ी भी बनाई है और कढ़ी के साथ ये मैं मठा फुलौरी की रेसिपी बना रही हूँ। अगर आप दाल वगैरह भिगोना भूल गए हैं या आपको दाल के नहीं खाने हैं dahibhalle, तो आप ये फटाफट से बेसन घोलकर मठा फुलौरी की रेसिपी बना लीजिए।
बहुत ही टेस्टी लगती है और एकदम यूनिक तरीके की होती है। आप किसी को खिलाएंगे ना उसे बहुत अच्छी लगेगी। जब आप सर्व करें तो थोड़ा सा गाढ़ा दही ऊपर से डाल सकते हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने इनको गरम-गरम ही मट्ठे में डाल दिया है, जिससे ये बहुत अच्छे से फूल जाएंगी। और आधा घंटे इनको पड़े रहने दीजिए। ऊपर से फिर गाढ़ा सा दही है, प्याज, हरी मिर्ची, हरा धनिया, भुना हुआ जीरा डालकर सर्व कीजिए। आप इसको ना फ्रिज में उठाकर रख दीजिए। ये जब थोड़ी सी ठंडी हो जाती हैं तो खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। तो यहाँ पर इनके अंदर बहुत अच्छे से छाछ चली गई है और ये काफ़ी अंदर तक सॉफ्ट और फूली फूली हो गई हैं। तो वीडियो पसंद आया हो रेसिपी को लाइक शेयर कर दीजिएगा और रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। एंजॉय कीजिए।